नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Shri Ram maths पर। तो देखिए, आज हम एक से एक हज़ार तक की संख्याओं का वर्ग ज्ञात करना सीख रहे हैं। एक से लेकर एक हज़ार तक की संख्याओं का क्या निकालेंगे हम, स्क्वायर निकालेंगे, वो भी बिल्कुल एक ही मेथड से, एक ही ट्रिक से। तो उससे आप पाँच से छः सेकंड में एक से लेकर एक हज़ार तक की किसी भी संख्या का आप स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो देखो, मैं पहले आपको बिल्कुल बेसिक से एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके हम देखते हैं यहाँ पर। तो जैसे मान लो कि मैंने संख्या ली उनतीस और इस उनतीस का आपको स्क्वायर निकालना है। ध्यान से देखना, पहले मैं आपको बिल्कुल धीरे धीरे समझाऊंगा इसको। उनतीस का हमें क्या निकालना है, स्क्वायर निकालना है। तो ध्यान से देखिए, पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो पहली संख्या लिखी है उसका स्क्वायर लिखो। तो दो का स्क्वायर होता है चार, लेकिन देखो हम यहाँ स्क्वायर की बात कर रहे हैं तो हम कभी भी सिंगल डिजिट नहीं लिखेंगे। कितनी डिजिट लिखेंगे, दो। तो हम दो का स्क्वायर लिखेंगे यहाँ पर जीरो चार। और नौ का स्क्वायर कितना होता है, इक्यासी। ठीक है, हमने सबसे पहली लाइन में क्या किया, दो का स्क्वायर जो पहली संख्या थी उसका तो जीरो चार, और नौ का स्क्वायर कितना हो गया, इक्यासी। ठीक है, अब देखिए इसके बाद में हमें क्या करना है, इसके नीचे लिखना है, इन दोनों को गुणा करना है। तो दो को नौ से गुणा करेंगे कितना आएगा, अठारह, फिर उसका करना है डबल। नौ को दो से गुणा किया अठारह, अठारह को दो से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, छत्तीस। तो देखो इधर से एक संख्या छोड़ के हमें लिखना है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा छत्तीस। आगे बात समझ में, फिर से देखो हमने क्या किया, दो का स्क्वायर किया जीरो चार, नौ का स्क्वायर किया इक्यासी। फिर उसके नीचे हम क्या लिखेंगे, इन दोनों को गुणा करेंगे, दो को नौ से गुणा करेंगे अठारह, और उसका डबल करके लिखना है, तो अठारह का डबल कितना हो जाएगा, छत्तीस। अब लिखने का तरीका क्या होगा, आपको इस साइड से एक संख्या छोड़नी है, उसके बाद में लिखना है छत्तीस। ठीक है, अब ऐड कर दो बस सिंपल इनको, तो ये हो जाएगा एक आठ हो छः चौदह, चार तीन सात, कितना हो जाएगा आठ, जीरो लगाने की जरूरत नहीं है। तो उनतीस का स्क्वायर कितना होता है, आठ सौ इकतालीस। तो देखो सिंपल एक क्वेश्चन और लेते हैं हम। मान लो हमें निकालना है तिरासी का स्क्वायर, तिरासी का स्क्वायर। तो सिंपल बताओ क्या करेंगे, पहले आठ का स्क्वायर करेंगे सिक्सटी फोर, तीन का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा जीरो नाइन। ध्यान रखना सिंगल डिजिट नहीं लिखनी है, हमें कितनी डिजिट लिखनी है, दो। यदि एक आ रही है तो उससे पहले हम क्या लगाएंगे, जीरो। जैसे तीन का स्क्वायर नौ, तो हमें लिखना है जीरो नौ। उसके बाद में देखो क्या करेंगे, आठ को तीन से गुणा करेंगे, आठ को क्या करेंगे तीन से गुणा, तो कितना होता है चौबीस। फिर उसका डबल लिखना है, तो चौबीस का डबल अड़तालीस, तो इधर से एक संख्या छोड़ेंगे और लिखेंगे हम कितना अड़तालीस, तो कितना आएगा देखो नौ, ये आएगा आठ, ये आएगा आठ और ये आएगा छः। आगे बात समझ में, तो तिरासी का जो स्क्वायर है वो क्या होता है, अड़सठ नवासी या छः हज़ार आठ सौ नवासी। और देखो और देखते हैं, जैसे मान लो हमने ले लिया नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर का स्क्वायर निकालना है, तो ध्यान से देखो पहले नौ का स्क्वायर लिखेंगे हम, कितना आएगा इक्यासी। फिर लिखेंगे हम चार का स्क्वायर कितना आएगा सोलह, ठीक है। फिर नौ को चार से गुणा करेंगे तो आएगा छत्तीस, और छत्तीस को यदि डबल कर दें हम तो आएगा सेवेंटी टू। छत्तीस का डबल बहत्तर होता है, तो एक संख्या छोड़ के लिखना है आपको, तो यहाँ लिखेंगे हम बहत्तर। तो कितना आ जाएगा देखो छः, दो और एक तीन, सात और एक आठ और आठ, तो अट्ठासी छत्तीस। आगे बात समझ में। चलो और लेते हैं एग्जाम्पल। जैसे मान लो मुझे नाइन्टी एट का निकालना है, किसका निकालना है, नाइन्टी एट का। नाइन्टी एट का स्क्वायर निकालेंगे तो पहले हम नौ का स्क्वायर लिखेंगे, कितना होता है इक्यासी, फिर आठ का स्क्वायर लिखेंगे कितना होता है चौंसठ। आगे बात समझ में। फिर क्या करना है, दोनों को गुणा करना है, तो नौ को आठ से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, नौ आठ बहत्तर होता है, बहत्तर को दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा एक सौ चौवालीस। याद रखना लिखेंगे कैसे, इस साइड से एक संख्या छोड़कर। तो नौ को आठ से गुणा किया बहत्तर, बहत्तर का डबल होता है वन फोर्टी फोर, तो वन फोर्टी फोर आपको लिखना है ऐसे, बस जोड़ दो, चार छः चार दस, चार और एक पाँच और एक छः और आठ और एक नौ, तो आ जाएगा नाइन सिक्स जीरो फोर। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स देखे हमने दो डिजिट के, जो दो अंकों वाली संख्या थी उनका स्क्वायर निकाला। इसी मेथड को फॉलो करते हुए हम तीन अंकों वाली संख्याओं का भी स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो एक बार इसको देख लो ध्यान से, फिर हम तीन अंकों वाली संख्याओं का भी इसी मेथड से, दूसरी ट्रिक नहीं होगी, इसी ट्रिक से हम तीन अंकों वाली संख्या का भी स्क्वायर निकालेंगे। ठीक है, तो एक बार देख लो इसके, और फिर हम तीन अंकों वाली संख्या का निकालते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे हमने दो अंकों वाली संख्या का स्क्वायर निकाला था, वैसे हम निकालेंगे तीन अंकों वाली संख्या का स्क्वायर। ध्यान आपको वही रखना है। देखो जब दो अंकों वाली संख्या का हम स्क्वायर निकाल रहे थे तो उस कंडीशन में हम क्या कर रहे थे, दो लाइनें आ रही थी हमारे पास। यहाँ हम तीन अंकों वाली संख्या का स्क्वायर निकालेंगे तो लाइन आएंगे हमारे पास टोटल कितनी, तीन। तो ध्यान से देखना, इधर पहला एग्जाम्पल देख रहे हैं हम। तो सिंपल पहली लाइन में तो वही करना आपको, जितनी भी संख्याएं दी हुई हैं उनका स्क्वायर लिखो। तो देखो एक का स्क्वायर लिखेंगे तो जीरो वन, दो का स्क्वायर लिखेंगे तो जीरो फोर, और चार का स्क्वायर लिखेंगे तो आएगा सोलह। उसके बाद में क्या करना है आपको, दो दो संख्याओं के जोड़े बना के उनका गुणा करके और डबल लिखना है। तो देखो चार को दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा आठ, और आठ का डबल कितना हो जाएगा सोलह। एक संख्या छोड़ के लिखना है तो मैं यहाँ लिखूंगा कितना सोलह। फिर देखो दो को गुणा करेंगे किससे, एक से, तो दो एकम दो, और उसका डबल करेंगे तो कितना आएगा चार, तो यहाँ पे लिखेंगे चार। ठीक है, तीसरी लाइन में क्या करना है, देखो इन दोनों का गुणा हो गया, फिर इन दोनों का गुणा किया, फिर सबसे पहली और लास्ट वाली का गुणा करना है हमें। ठीक है, तो चार को एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा चार, और उसका डबल करेंगे तो कितना आएगा आठ। फिर आपको यहाँ से एक संख्या छोड़नी है और उसके बाद में आपको यहाँ पर लिखना है आठ। ठीक है, सिंपल जोड़ना है बस। देखो छः, छः और एक हो जाएगा सात, चार एक और पाँच, पाँच और आठ कितने हो जाएंगे तेरह, और चार और एक पाँच, और यह आ जाएगा एक, तो पंद्रह हज़ार तीन सौ छिहत्तर। देखो दूसरा सवाल करते हैं हम यहाँ पर।
यदि दो का स्क्वायर करें हम यहाँ पर तो आएगा जीरो चार, आठ का स्क्वायर करेंगे तो वो आएगा चौंसठ, तीन का स्क्वायर करेंगे तो वो आएगा जीरो नौ। ध्यान रखना यदि स्क्वायर एक डिजिट आती है तो आपको उसको दो डिजिट में लिखना है, पहले जीरो लगा के, ठीक है। फिर दूसरी लाइन में क्या करेंगे, इन दोनों का गुणा और इन दोनों के गुणा का डबल, तो तीन को आठ से गुणा करेंगे तो चौबीस, चौबीस का डबल कितना होता है अड़तालीस, तो हाँ एक संख्या छोड़ के लिखेंगे तो ये लिखा हमने अड़तालीस। आठ को दो से गुणा करते हैं तो सोलह, सोलह का डबल कितना होता है बत्तीस, तो हम यहाँ लिखेंगे बत्तीस, ठीक है। फिर तीसरी लाइन में क्या करेंगे, इन दोनों का गुणा, तो दो को तीन से गुणा करेंगे छः, और छः का डबल कितना होता है बारह, एक संख्या छोड़ के फिर लिखना है, बस सिंपल जोड़ना है अब तो। नौ आठ चार चार आठ और दो दस, छः दो आठ और एक नौ और एक दस, चार तीन सात और एक आठ, ओके। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, छः सौ बावन का स्क्वायर यदि हमें निकालना है तो सिंपल छः का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा छत्तीस, पाँच का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा पच्चीस, दो का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा जीरो चार, ठीक है। उसके बाद में देखो क्या करेंगे, इन दो का गुणा करेंगे तो दो को पाँच से गुणा करते हैं तो दस, और दस का डबल कितना होता है बीस, तो एक संख्या छोड़ के हमें लिखना है। फिर पाँच को छः से गुणा करेंगे तीस, और तीस का डबल करेंगे तो कितना आएगा साठ, ठीक है। उसके बाद में इन दोनों का गुणा करेंगे, छः को दो से गुणा करेंगे बारह, और बारह का डबल कितना होता है चौबीस, सिंपल ऐड करना है तो आ जाएगा चार, पाँच दो सात और चार ग्यारह, एक जीरो है, पाँच दो सात और चार ग्यारह, दो और दो चार और एक पाँच, छः छः बारह और तीन और एक चार। आगे बात समझ में। देखिए लास्ट क्वेश्चन हमारा, आठ का स्क्वायर करेंगे तो आएगा चौंसठ, नौ का स्क्वायर करेंगे तो आएगा इक्यासी, आठ का स्क्वायर करेंगे तो फिर आएगा कितना चौंसठ, सिक्सटी फोर। उसके बाद में हमें क्या करना है, दो दो संख्याओं का लेके हमें क्या करना है, गुणा करना है। तो पहले इन दोनों का गुणा देखेंगे तो आठ को नौ से गुणा करते हैं बहत्तर, और बहत्तर का डबल कितना होता है एक सौ चौवालीस, तो एक संख्या छोड़ के लिखेंगे हम यहाँ पर एक सौ चौवालीस, ठीक है। तो देखो आपको दो ही संख्याएं लिखनी है, यदि दो से ज़्यादा आ जाता है उस कंडीशन में आपको क्या करना है, जो लास्ट वाला अंक है उसको एक बार आपको साइड में लिख लेना है, ठीक है, क्योंकि हमें सिर्फ दो ही संख्याएं लिखनी है एक बार। तो देखो आठ को नौ से गुणा किया तो बहत्तर, बहत्तर का डबल होता है कितना वन फोर्टी फोर, तो हमने फोर्टी फोर लिख लिया और जो उसके लास्ट वाला अंक था उसको हमने साइड में लिख लिया। फिर देखो इन दोनों का गुणा करेंगे तो आठ को नौ से गुणा करेंगे फिर बहत्तर आएगा और बहत्तर का डबल हो जाएगा वन फोर्टी फोर, और ये जो साइड में वन लिख रखा था हमने ये उसमें ऐड करना है तो वो हो जाएगा वन फोर्टी फाइव, इस तरीके से। आगे बात समझ में। फिर नीचे वाली लाइन देखो आप, इन दोनों का गुणा करना है आपको, तो आठ को आठ से गुणा करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास चौंसठ, और चौंसठ का डबल करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस, तो इधर से एक संख्या छोड़ के लिखना है हमें एक सौ अट्ठाईस, बस ऐड कर दो, चार छः और चार दस, आठ चार बारह और एक तेरह और एक चौदह, आठ पाँच तेरह और दो पंद्रह और एक सोलह, चार चार आठ और एक नौ और एक दस, छः, एक सात और एक आठ। तो देखा दोस्तों आपने, हम एक से लेकर एक हज़ार तक की संख्याओं का जो स्क्वायर है वो बहुत ही फास्ट मेथड से, एक ही ट्रिक से, चाहे दो अंकों की हो चाहे वो तीन अंकों की संख्या हो, उसका हम स्क्वायर बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। ओके, तो देखिए दोस्तों, हम एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं हम इसके। जैसे मान लो मुझे दो सौ चार का स्क्वायर निकालना है, इसके बीच में जीरो आ रहा है, तो देखो दो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो चार, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, लेकिन मैंने कहा था सिंगल डिजिट नहीं लिखना है, हमें दो डिजिट बना लिखना है, तो जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, तो हम यहाँ डबल जीरो लिखेंगे। फिर चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह। फिर देखो दो को जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो, और जीरो का डबल करेंगे तो भी कितना आएगा जीरो। ऐसे ही चार का यदि हम इससे करें तो जीरो, चार का जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो, और उसका डबल करेंगे तो भी कितना आ जाएगा जीरो। तो बीच वाली लाइन हमें लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद में देखो साइड वाले देखो चार को दो से गुणा करेंगे तो आठ, और आठ का डबल कितना होगा सोलह। तो वो हमारी तीसरी लाइन है। तीसरी लाइन मतलब आपको दो संख्याएं छोड़ के लिखना है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कितना सोलह। कैसे आया सोलह, ये इन दोनों का गुणा है। आगे बात समझ में, तो चार को दो से गुणा करेंगे आठ, और आठ का डबल सोलह। दो संख्याएं छोड़ के लिखना है क्योंकि हमारी थर्ड लाइन थी। पहली लाइन लिखते थे जो बीच वाली, इसमें हम एक संख्या छोड़ के लिखते थे, लेकिन वो तो जीरो है तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। तो देखो कितना हो जाएगा ये छः एक छः एक और चार। आगे बात समझ में, जैसे मान लो इसी के ऊपर और क्वेश्चन ले हम, जैसे मान लो मुझे निकालना है सात सौ नौ का स्क्वायर, तो क्या करेंगे सात का स्क्वायर लिखेंगे उनचास, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, लेकिन हम सिंगल डिजिट नहीं लिखते, कितनी डिजिट लिखेंगे कम से कम दो। नौ का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा हमारे पास इक्यासी, ठीक है। फिर देखो सात को यदि मैं जीरो से गुणा करूँ तो भी जीरो, नौ को जीरो से गुणा करेंगे तो भी जीरो, इनका डबल भी जीरो होगा, तो बीच वाली लाइन तो हमें लिखनी ही नहीं है। तीसरी लाइन देखो क्या हो जाएगी, नौ को सात से गुणा करेंगे तो आएगा सिक्सटी थ्री, लाइन को सेवन से यदि मल्टीप्लाई करें तो आएगा कितना सिक्सटी थ्री, डबल करेंगे तो आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स, लेकिन वो आपको दो नंबर छोड़ के फिर लिखना है, तो वन ट्वेंटी सिक्स। दो नंबर क्यों छोड़े, क्योंकि हमारी थर्ड लाइन थी, जब तीसरी लाइन लिखते थे तो इधर से हम देखो दो अंक छोड़ते थे, उसके बाद में लिखते थे, इसमें बीच वाली लाइन तो आई नहीं, ये हमारी तीसरी लाइन है। तो देखो कितना हो जाएगा एक, ये आठ, ये छः, ये दो, नौ और एक हो जाएगा दस, और चार और एक हो जाएगा पाँच। आगे बात समझ में, तो देखिए दोस्तों यहाँ ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी बेहतरीन ट्रिक्स के साथ। यदि अभी तक आपने हमारा जो चैनल है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Okay, thank you, take care.